Hello dear students, welcome to one more lecture. We are doing chapter number two polynomials और एक्सरसाइज 2.3 हमने स्टार्ट की हुई है और आज मैं आपको एक्सरसाइज 2.3 के Example नंबर 8, 9 और 10 सॉल्व करवाऊंगी। लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था factortheorem के बारे में और उससे रिलेटेड हमने दो एग्जाम्पल्स देखे थे। factortheorem में हमने क्या देखा था कि अगर कोई linear polynomial x minus a किसी क्वाड्रेटिक polynomial या क्यूबिक, हमने तो बेसिकली क्वाड्रेटिक के लिए देखा था, पी एक्स का फैक्टर है, if x minus a is a factor of p x तो पी ऑफ ए हमारा जीरो आ रहा था। मीन्स यहाँ से ए की वैल्यू को polynomial में रखने के बाद रिमाइंडर जीरो आ रहा था। मैंने remaindertheorem भी बताई थी आपको और इसका उल्टा भी हमने देखा था। उसके बाद हमने दो एग्जाम्पल्स किए थे जिनमें आपको फैक्टर दे रखा था, polynomial दे रखा था और आपको जस्ट शो करना था कि वो गिवन polynomial का फैक्टर है। जैसे मैं बात करूं Example नंबर सिक्स की, तो हमें दे रखा था कि शो that, शो that, ध्यान देना, x plus two is a factor of two x plus four. मतलब हमें मेन polynomial भी दे रखा था और जिसको फैक्टर शो करना था वो भी हमें दे रखा था, हमें ऑलरेडी फैक्टर्स मालूम थे। अब जो एग्जाम्पल्स हम आज सॉल्व करने जा रहे हैं उनमें हमें फैक्टर्स फाइंड करने हैं। हमें polynomial गिवन है, हमें polynomial गिवन है और हमें उस polynomial को फैक्टराइज करना है। मीन्स देखो factorisation में नंबर पे आपको बता चुकी हूँ, मान लो ट्वेल्व है, ट्वेल्व को मैं लिख दूँ फोर इंटू थ्री, तो फोर भी ट्वेल्व का फैक्टर है और थ्री भी ट्वेल्व का फैक्टर है। मैं इसको two into six into one भी लिख सकती हूँ, तो टू भी इसका फैक्टर है, सिक्स भी और वन भी। मतलब एक नंबर के दो फैक्टर्स भी हो सकते हैं, थ्री भी हो सकते हैं, मे बी के फोर भी होते हैं, जितना नंबर बड़ा हो जाएगा। इसी तरह अगर किसी एक polynomial को मैं दो या दो से ज़्यादा polynomials की प्रोडक्ट में रिप्रेजेंट कर सकूं, ध्यान देना, पी एक्स को मैं लिख दूं जी एक्स इंटू एच एक्स की प्रोडक्ट में, स्प्लिट कर दूं, स्प्लिट करना, अलग अलग करना, तो ये वाला polynomial भी इसका फैक्टर हो जाएगा और ये वाला polynomial भी इसका फैक्टर हो जाएगा, और ऐसे दो नहीं तीन भी हो सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, अगर हमारे पास क्वाड्रेटिक polynomial है तो उसे हम केवल दो लीनियर फैक्टर्स में ही स्प्लिट कर सकते हैं। एक फैक्टर हो सकता है x प्लस अल्फा हो जाए, एक x प्लस बीटा। अगर मेरे पास क्यूबिक polynomial है जिसकी डिग्री थ्री है तो उसके मेरे पास तीन लीनियर फैक्टर्स आ जाएंगे। बहुत ध्यान से समझना, मैं मेन मेन बातें बताऊंगी ताकि आप कंफ्यूज ना हो। थोड़ा डीप है ये मेथड, आ, बीच में से काफ़ी कुछ डिलीट भी कर दिया आपका डिवीजन वगैरह भी, तो हम ज़्यादा गहराई में ना जाकर उतना ही समझेंगे जितना हमारे लिए नेसेसरी है। अभी तक हमने जो सेवन्थ एग्जाम्पल तक किया था, हमें polynomial गिवन था, फैक्टर गिवन था, जस्ट उसको शो करना था। अब फैक्टर्स हमने ढूंढने हैं जबकि हमें polynomial ऑलरेडी दे रखा है। समझ में आ गई बात? तो यहाँ फैक्टर को समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर किसी polynomial को दो ये दो या दो से ज़्यादा polynomials की प्रोडक्ट में मैं रिप्रेजेंट कर पाऊँ तो वो सारे के सारे polynomials इस गिवन polynomial के क्या हो जाएंगे, फैक्टर्स हो जाएंगे। अब इसको करने के दो तरीके हैं, बुक वाले ने यहाँ पर खुद ही लिख रखा है। पहला तरीका है splitting the middle term, eighth में ये मेथड आया हुआ है थोड़ा। और दूसरा तरीका है यूजिंग द factortheorem. जो factortheorem वाला तरीका है वो मुश्किल है, मैं पहले ही बता रही हूँ आपको। एक मिनट, हाँ जी, वो मुश्किल है, हम उसे इन जनरल यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन बुक में हमें गिवन है तो उसको अंडरस्टैंड करना भी ज़रूरी है। और दूसरा जो स्प्लिटिंग द मिडल टर्म है, बहुत आसान मेथड है, इम्पॉर्टेंट है, क्लास टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ तक भी हम इस मेथड को यूज करते रहेंगे। तो दोनों मेथड से मैं आपको इसका factorisation बताऊंगी। तो सबसे पहले हम इस polynomial को नेमिंग दे देते हैं ताकि हमें बार-बार इसको लिखना ना पड़े। मान लीजिए मैंने इस polynomial को नेम दे दिया पी एक्स, तो पी एक्स हो गया sixteen x six x square plus seventeen x plus five. ये एक क्वाड्रेटिक polynomial है। अगर मैं इसको लीनियर में ब्रेक करती हूँ तो दो में, दो फैक्टर्स इसके आएंगे, दो से ज़्यादा होगा तो वो कांस्टेंट फैक्टर होगा, ठीक है, तीसरा फैक्टर कांस्टेंट होगा। अब आप मेथड को समझो, ये है भाई six x square plus seventeen x plus five. आपको ध्यान देना है इसके कॉफिशिएंट्स पर। एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है यहाँ सिक्स और लास्ट का जो कांस्टेंट टर्म है वो फाइव है। सिक्स और फाइव फर्स्ट और लास्ट की प्रोडक्ट देखो कितनी आ रही है, ये आ रही है सिक्स फाइव जा थर्टी, और जो मिडल टर्म है उसका जो कोफिशिएंट है वो कितना है, सेवनटीन। अब मेरी बात को बड़े ध्यान से सुनना, इसी में सब कुछ छुपा हुआ है। मुझे ऐसे दो नंबर्स ढूंढने हैं, मान लीजिए उनका नाम मैं ए और बी रख दूं। मुझे ऐसे दो नंबर्स ए और बी सर्च करने हैं जिन दोनों को अगर मैं ऐड करती हूँ तो मेरा आंसर सेवनटीन आना चाहिए, और अगर उन्हीं दोनों नंबर्स को मैं मल्टीप्लाई करती हूँ तो मेरा आंसर थर्टी आना चाहिए।
अब वैसे तो सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो थर्टी आ रहा है, लेकिन जब मैं सिक्स को फाइव में ऐड करती हूँ तो इलेवन आता है, सेवनटीन नहीं आता है। अब कई बच्चे जो थोड़ा सा फास्ट कैलकुलेशन कर लेते हैं उनको तो शायद एक ही मिनट में माइंड में आ जाएगा। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं भाई जिनका एक ही मिनट में माइंड में ना आए, मुझे भी कई बार नहीं आता माइंड में। इसके लिए मैं एक ट्रिक बताती हूँ आपको। आपने इन दोनों की जो प्रोडक्ट है थर्टी, उसको फैक्टराइज कर लेना है, प्राइम फैक्टर्स आपने उसके ले लेने हैं। तो थर्टी के मैं बना रही हूँ प्राइम फैक्टर्स, टू वन जा टू, टू फाइव जा थ्री, फाइव जा फिफ्टीन। प्राइम factorisation एट्थ क्लास में आपका आ जाता है, एट्थ से पहले भी नहीं, एट्थ में तो आता ही है। फाइव वन जा फाइव। अब ध्यान देना भाई, थर्टी के जो फैक्टर्स हैं वो ये बन रहे हैं, इनको घुमा फिरा के हमें हमारा आंसर मिलने वाला है। तो ध्यान दो अभी मेरी बात पर, मैं इसको दो तीन बार लिख लेती हूँ, two into three into five, फिर मैं इसको लिख लेती हूँ two into three into five. अब मैं ना पेयरिंग करने की कोशिश करती हूँ, देखते हैं। देखो अब ये मेरी बात सुन लो ध्यान से, थ्री टू जा सिक्स, फाइव जा थर्टी। अगर मैं इन दोनों की पेयरिंग करती हूँ तो ये बन गया सिक्स फाइव जा थर्टी, लेकिन सिक्स और फाइव का जो सम है वो तो सेवनटीन नहीं आ रहा, तो ये पेयरिंग तो हो गई कैंसिल। फर्स्ट को आगे रख देती हूँ, लास्ट टू की पेयरिंग करती हूँ, तो फर्स्ट तो हो गया टू और थ्री फाइव जा हो गया फिफ्टीन। भाई फिफ्टीन टू जा तो थर्टी आएगा, लेकिन अगर मैं फिफ्टीन और टू को ऐड करके देखूँ तो भाई सेवनटीन भी आ गया, बन गई बात। फिफ्टीन टू जा थर्टी, भाई फिफ्टीन में मैं टू ऐड कर रही हूँ तो सेवनटीन आ रहा है। भाई मुझे ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका सम सेवनटीन है और फिफ्टीन को मैं टू से मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो मेरी प्रोडक्ट थर्टी आनी चाहिए। मैं यहाँ एक तरीके से और पेयरिंग आपको करके दिखाती हूँ, इनको आगे पीछे लिख लो या फिर टू और फाइव की पेयरिंग कर लो। टू फाइव जा हो गया बेटा टेन, भाई टेन थ्री जा भी तो थर्टी होता है, लेकिन जब मैं टेन और थ्री को ऐड करती हूँ तो वो भी सेवनटीन नहीं आ रहा। तो मेरी बात को बड़े ध्यान से समझना, मेथड ये समझ आ जाएगा तो बहुत आसान है। लास्ट एंड फर्स्ट की प्रोडक्ट थर्टी है, मिडल टर्म सेवनटीन है। मुझे ऐसे दो नंबर्स चाहिए जिनकी प्रोडक्ट थर्टी आए, एडिशन सेवनटीन आए। मन में आ जाए पंद्रह दूनी तीस, फिफ्टीन टू जा थर्टी तो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन अगर नहीं आता है तो ये जो प्रोडक्ट वाला पार्ट है इसको उठाओ, प्राइम फैक्टर करो और इन फैक्टर्स को पेयरिंग कर करके देख लो। इनको पेयर किया भाई, ये असल में क्या बन रहा है, सिक्स फाइव जा बन रहा है, ये टू फिफ्टीन जा बन रहा है और ये टेन थ्री जा थर्टी बन रहा है। अब इनमें से देख लो जिनका सम सेवनटीन आ रहा है तो वो फिफ्टीन और टू हो जाता है। समझ आ गया? इट मीन्स इस अभी क्या नाम पढ़ा था, स्प्लिटिंग द मिडल टर्म, और मिडल टर्म ये है तो इसको मैं स्प्लिट कर दूंगी, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगी। तो कैसे सॉल्व करेंगे? फर्स्ट टर्म तो as it is, first term क्या है, सिक्स एक्स स्क्वेयर प्लस, अब हम सेवनटीन नहीं लिखेंगे, सेवनटीन को स्प्लिट कर देंगे, फिफ्टीन प्लस टू कर दीजिए या टू प्लस फिफ्टीन कर दीजिए, डजेंट मैटर, और साथ में x आ जाएगा और प्लस में फाइव आ जाएगा। तो ये हमने इसको देखो भी ध्यान देना, सेवनटीन को सेवनटीन ना लिखकर फिफ्टीन प्लस टू लिख दिया, जो नंबर हमने इस ट्रिक से निकाला है। अब इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो फर्स्ट टर्म फिर से as it is six x square plus fifteen को एक्स से मल्टीप्लाई करो fifteen x plus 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 two को एक्स से मल्टीप्लाई करो टू एक्स और प्लस फाइव। भाई जब भी हम ब्रैकेट खोलते हैं, ब्रैकेट के बाहर कोई भी टर्म है तो वो दोनों से मल्टीप्लाई होगी। अब ध्यान दो, अब हम इन दोनों टर्म्स को एक साथ लेंगे, इनमें जो भी कॉमन फैक्टर है उसे बाहर ले लो। इधर सिक्स है और इधर फिफ्टीन है, दोनों थ्री की टेबल में आते हैं तो थ्री बाहर आ जाएगा। यहाँ एक्स का स्क्वायर है और यहाँ एक्स है तो दोनों में से एक एक्स बाहर आ जाएगा। कॉमन लेने का मतलब होता है इस वाले टर्म को इससे डिवाइड करना। तो भी मेरी बात सुनो, ये क्या है, सिक्स एक्स स्क्वायर है और इसमें से मैंने कॉमन क्या ले लिया, थ्री एक्स, तो एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, थ्री टू जा सिक्स, टू एक्स आ गया। वैसे भी देखो सिंपल सी बात है, सिक्स है, सिक्स को थ्री से डिवाइड करोगे टू आ जाएगा, एक्स स्क्वायर था, दो बार एक्स था, एक बार बाहर आ गया तो केवल एक्स बचेगा, प्लस फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करोगे तो फाइव बचेगा, एक्स एक था वो ऑलरेडी बाहर आ चुका है। क्लियर? अब हम लास्ट टू टर्म्स को देखते हैं, ध्यान देना भाई। अब हम लास्ट टू टर्म्स को देखते हैं तो x इधर है तो इधर नहीं है, टू इधर है तो इधर नहीं है, फाइव इधर है तो इधर नहीं है, nothing is common, one common है, वन कॉमन है, तो इन दोनों में से मैं वन कॉमन लूँगी, तो जब इसको वन से डिवाइड करूँगी तो टू एक्स आएगा और इसको डिवाइड करूँगी तो फाइव। यहाँ एक मज़ेदार बात आपने नोट करनी है कि जब हम इस तरह से स्प्लिट करते हैं तो इस ब्रैकेट में आने वाली टर्म और इस ब्रैकेट में आने वाली टर्म ऑलवेज सेम होगी। अब ध्यान दो, देखो एक टर्म तो ये है मेरे पास क्योंकि बीच में ये प्लस का साइन है, और एक टर्म ये है, और इन दोनों में ही टू एक्स प्लस फाइव है, तो यहाँ से बेटा मैंने two x plus five common लेना है। तो जब फर्स्ट टर्म में से टू एक्स प्लस फाइव चला गया, ऐसे ढक लेना, कवर कर लेना, तो क्या बचा, केवल थ्री एक्स बचा। ये पूरी टर्म है, दिख रही है मेरी फिंगर के बीच में, फिंगर्स के बीच में, ये मैंने कॉमन ले दिया तो केवल थ्री एक्स बचा, प्लस इस पूरे को कॉमन ले दिया तो केवल वन बचता है। देखो भाई क्या आ गया, ये polynomial इन दोनों की प्रोडक्ट के इक्वल आ गया। यहाँ तो हम इक्वल टू लगा रहे, लेफ्ट में तो हमने ध्यान ही नहीं दिया है। लेफ्ट में तो ये चल रहा है कि six x square plus seventeen x plus five left में चल रहा था और राइट में क्या आ गया, आ, राइट में आ गया two x plus five multiplied by three x plus one. और ये हमारे क्वाड्रेटिक polynomial के दो polynomial ही फैक्टर्स आएंगे। नंबर का फैक्टर नंबर होता है तो polynomial का फैक्टर polynomial होगा। तो इस क्वाड्रेटिक polynomial के ये दो लीनियर फैक्टर्स आ गए। जब हम इस टर्म को इस टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे अपनी एट्थ क्लास की तरह तो यही आंसर आ जाएगा। ये है स्प्लिटिंग द मिडल टर्म, जो कि बहुत इजी रहेगा। अभी हम जब पाँच सात क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे तो बहुत आसान लगेगा। अब अगला हमारा आ जाता है, इसको आप नोट कर लो क्योंकि मैं यहाँ से अब इसको रब करूँगी। हम ज़्यादा करें तो आंसर को वहाँ साइड में नोट कर लेते हैं, क्योंकि जब हम factortheorem से करेंगे तो हम टैली करेंगे कि क्या हमारा आंसर सेम आ रहा है। अभी आप क्वेश्चन को factortheorem से हम डिस्कस करने जा रहे हैं, तो आप देखोगे कि factortheorem से आपको बहुत मुश्किल पड़ने वाला है, बहुत ही टिपिकल पड़ने वाला है, तो उसे हम इन जनरल नहीं करेंगे, लेकिन एग्जाम्पल में बुक वाले ने बोल रखा है तो हम उसको समझेंगे। अच्छा, यहाँ एक बात मैं क्लियर कर दूं, जिन स्टूडेंट्स को ना समझ आए factortheorem वाला पार्ट तो वो स्किप कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम जनरल सभी question splitting the middle term से ही बेटा जी करने वाले हैं। लेकिन जिन बच्चों ने कंपटीशन की प्रिपरेशन करनी है तो वो इस मेथड को, इस कॉन्सेप्ट को ज़रूर समझे, ठीक है। अब <clears throat> यहाँ पर factortheorem से हम इसको कैसे स्प्लिट करेंगे उस चीज़ को समझते हैं। तो भाई देखो, इसके दो फैक्टर्स होंगे, लेकिन इसको करने के लिए हमारा सबसे पहला तरीका क्या होगा कि इस polynomial की जो टू पावर वाली टर्म है उसका कोफिशिएंट कांस्टेंट होना चाहिए, आ, वन होना चाहिए, उसका कोफिशिएंट वन होना चाहिए, कांस्टेंट तो है, इसका कोफिशिएंट वन होना चाहिए। वो वन कैसे करें, तो इस पूरे polynomial में से सिक्स को कॉमन ले लो। कॉमन लेने का मतलब मैं बता चुकी हूँ कि इनको सिक्स से डिवाइड करना। देखो एक तरीका और बताऊं, इस पूरे polynomial को सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो और पूरे को सिक्स से डिवाइड कर दो। देखो इसके नीचे भी सिक्स लगा दिया, बाहर भी सिक्स लगा दिया। सिक्स से अगर मैं सिक्स कैंसिल करूंगी तो मुझे कोई फ़र्क थोड़ी पड़ेगा, मेरा तो वही polynomial आ जाएगा। अब इसको तो बाहर ही रहने दो, सुन लो ध्यान से, इसको तो बाहर ही रहने दो और इसको तीनों के नीचे अलग अलग कर दो। तो ये बन गया six x square by six, seventeen by six x plus five by six. Six से सिक्स कैंसिल हो जाएगा और यहीं पर कर रही हूँ मैं थोड़ा सा, है ना, एक दो स्टेप अवॉइड करने के लिए, तो ये आ जाएगा। यहाँ से सीधा मैं यहाँ आ सकती थी, <clears throat> ये फोर्थ स्टेप होता मेरा, मैंने बीच में यहीं पर इरेज कर दिया है। तो कॉमन लेने का मतलब होता है कि हर टर्म को उस कॉमन से डिवाइड करना, तो इतना लंबा आपने करना नहीं है, मैंने तरीका बताया है, इसको नोट करना चाहो तो कर सकते हो, अदरवाइज जब हम इस क्वेश्चन को अब करेंगे तो मैं सीधा सिक्स कॉमन लूँगी और <clears throat> ये बन जाएगा एक्स स्क्वेयर, सिक्स से डिवाइड कर दिया, इसको सिक्स से डिवाइड करोगे तो सेवनटीन बाई सिक्स एक्स और इसको करोगे तो फाइव बाई सिक्स। ठीक है भाई, ये आ गया हमारा polynomial जिसको हमने factortheorem से फैक्टराइज करना है। अब इसके दो फैक्टर होंगे, ठीक है, तो दो फैक्टर होंगे तो दोनों लीनियर होंगे, यही बताती हूँ मैं, दोनों लीनियर होंगे, ध्यान देना। तो ये सिक्स तो बाहर रह गया और अंदर वाली टर्म के दो फैक्टर, देखो मैंने अभी लेक्चर स्टार्ट किया तब मैंने आपको बताया भी था कि a x square plus b x plus c कोई क्वाड्रेटिक polynomial है तो उसके जो लीनियर फैक्टर बनेंगे उसमें ये टर्म इंक्लूड नहीं होगी, ये भी ध्यान करना। तो जो दो फैक्टर बनेंगे वो मैंने बताया था एक्स प्लस अल्फा और एक्स प्लस बीटा बन जाएंगे। ठीक है, अल्फा बीटा नहीं लूँगी मैं, अब मैं इसके दो फैक्टर्स ले लेती हूँ, वो बन जाएंगे x प्लस ए और x प्लस बी। और जब तक मुझे ये ए और बी नहीं पता होंगे तब तक मैं इन फैक्टर्स को फाइंड नहीं कर सकती। देखो अभी मैंने स्प्लिटिंग से निकाला तो कुछ इसी तरह के फैक्टर्स आ रहे हैं, अभी x के आगे दो आ गया है वो बाद की बात है, लेकिन ए एक्स प्लस बी लगा लो और सी एक्स प्लस डी लगा लो तो लीनियर ये है और लीनियर ये है, क्योंकि हमने यहाँ x का कोफिशिएंट वन कर दिया है तो अंदर भी मैंने जब x को x से मल्टीप्लाई करूँगी तो वन ही तो आएगा। समझ में आ रही मेरी बात? तो क्या किया कि पहले फैक्टर सपोज कर लिए कि इसके ये दो फैक्टर्स होंगे। अब ये हमें कब मिलेंगे, जब हमें a और b मिलेगा। तो अब हम इसको राइट साइड में मल्टीप्लाई करते हैं, लेफ्ट साइड भी मैं साथ साथ लेकर चलूँगी। Six into x square plus seventeen by six x plus five by six और इधर आ गया सिक्स। इन दोनों की मल्टीप्लाई क्लास एट्थ में हम कर चुके हैं। एक्स को एक्स से करोगे एक्स स्क्वेयर, ए को एक्स से करोगे ए एक्स, फिर ध्यान से समझना, पहले इस एक्स को एक्स से किया, फिर इस एक्स को ए से किया, अब बी से करेंगे तो प्लस बी एक्स और बी को ए से करेंगे तो ए बी। कर चुके हो एट्थ क्लास में, थोड़ा और आगे बढ़ो तो ये बन गया एक्स स्क्वेयर, इन दोनों में एक्स कॉमन है तो ये बचेगा ए प्लस बी एक्स और प्लस ए बी। अब मैं ब्रैकेट चेंज कर देती हूँ क्योंकि स्मॉल ब्रैकेट अंदर आ चुकी है। सिक्स में हम कट नहीं करूँगी दोनों साइड से, मैं सिक्स को एज इट इज रख रही हूँ।
अब देखो, अब सुनो मेरी बात, बाहर तो दोनों में सिक्स सिक्स आ गया, भूल जाओ। इसका कंपैरिजन हम इससे करेंगे और फिर हम ए और बी फाइंड करेंगे। सुन रहे हो मेरी बात? इधर एक्स स्क्वायर है, इधर एक्स स्क्वायर है, लेकिन इधर एक्स के साथ ए प्लस बी है, इधर x के साथ सेवनटीन बाई सिक्स है। क्योंकि ये दोनों साइड्स इक्वल हैं तो दोनों साइड्स में जो x का कोफिशिएंट है वो भी सेम होना चाहिए और कांस्टेंट टर्म भी सेम होनी चाहिए। तो दोनों साइड्स मैं कर लेती हूँ कंपेयर। जब मैं कंपेयर करती हूँ तो ध्यान देना बेटा कि x का कोफिशिएंट है a plus B और यहाँ x का कोफिशिएंट है सेवनटीन बाई सिक्स, तो a plus B तो आ गया सेवनटीन बाई सिक्स और ये जो ए बी है वो आ जाएगा फाइव बाई सिक्स। अब हम चाहें तो दो चार मिनट में इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, लेकिन बुक वाले ने बोला factortheorem यूज करो भाई, factortheorem. तो कैसे यूज करें factortheorem? अब समझो मेरी बात। ये जो ए बी आया है उसमें हमारा थर्टी आ रहा था, याद करना, फर्स्ट और लास्ट की प्रोडक्ट वो आ रही है फाइव बाई सिक्स। तरीका मुश्किल है, फिर कह रही हूँ मैं, लेकिन इतना भी नहीं है कि सबको समझ में ना आए। इस फाइव बाई सिक्स को ना फैक्टराइज कर लो, इसके जितने पॉसिबल फैक्टर्स है वो ढूंढने की कोशिश करो। एक तो ये पॉजिटिव है तो या तो इसके दोनों फैक्टर पॉजिटिव आएंगे या दोनों फैक्टर नेगेटिव। तो हम फाइव बाई सिक्स के बारे में विचार करते हैं। वन इंटू फाइव बाई सिक्स पहला फैक्टर हो सकता है, फाइव इंटू वन बाई सिक्स, भाई फाइव को वन बाई सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे दूसरा फैक्टर हो सकता है, और भाई माइनस वन और माइनस फाइव बाई सिक्स हो सकता है, और भाई माइनस फाइव और माइनस वन बाई सिक्स की प्रोडक्ट भी फाइव बाई सिक्स आएगी, वन बाई टू और वन बाई थ्री की प्रोडक्ट भी वन बाई सिक्स आने वाली है। या माई नहीं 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 मैं क्या कर रही हूँ, वन बाई टू और वन बाई थ्री की नहीं, वन बाई टू और फाइव बाई थ्री की, फाइव वन जा फाइव और थ्री टू जा सिक्स, या माइनस वन बाई टू और माइनस फाइव बाई थ्री की प्रोडक्ट आएगी। या इस या को ही अवॉइड करते हैं हम यहाँ पर इस मेथड से, इस हम इस कैलकुलेशन को, लंबी कैलकुलेशन को अवॉइड करने के लिए splitting the middle term use करते आ रहे हैं। तो ये हो जाएगा माइनस वन बाई थ्री और माइनस फाइव बाई टू या प्लस वन बाई थ्री और प्लस फाइव बाई टू। अब हमें ये देखना पड़ेगा कोई और फैक्टर तो मेरा नहीं रह गया है। समझ पा रहे हो आप मेरी बात को कि फाइव बाय सिक्स के सारे पॉसिबल फैक्टर्स ढूंढो। भाई फाइव बाय सिक्स को मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, ऐसे भी लिख सकती हूँ, इन दोनों की प्रोडक्ट में भी, इन दोनों की में भी, इन दोनों की में भी, इन दोनों में भी, इन दोनों में भी और इन दोनों में भी। तो इसके जो पॉसिबल फैक्टर्स आ रहे हैं, ध्यान से सुनना मेरी बात को, possible factors of five by six क्या क्या बन रहे हैं देखो जरा ढूंढो। प्लस वन माइनस वन तो प्लस माइनस वन आ गया, Plus five by six minus five by six, तो plus minus five by six आ गया, हो गया, ये दोनों हो गए और ये दोनों हो गए। फाइव प्लस का आ, इसको नेगेटिव में नहीं लिया है लेकिन आ जाएगा, तो प्लस माइनस फाइव हो जाएगा, प्लस माइनस वन बाई सिक्स हो जाएगा, वन बाई टू देखो तो प्लस माइनस वन बाई टू हो जाएगा, प्लस माइनस वन बाई थ्री हो जाएगा। बहुत ध्यान से देखना मेरी इस कैलकुलेशन को। प्लस माइनस फाइव बाई टू हो जाएगा, प्लस माइनस फाइव बाई थ्री हो जाएगा, और भी और भी आते चले जाएंगे। बहुत लेंथी प्रोसेस है। अब इसमें factortheorem कैसे यूज करें, तो भाई देखो factortheorem में हमने ये देखा था कि अगर polynomial में मैं किसी कांस्टेंट ए को रख दूं और वो वैल्यू जीरो आ जाए तो जो x माइनस ए है that is a factor of P x. सुनना मेरी बात ध्यान से, polynomial में कोई पर्टिकुलर वैल्यू रखने के बाद आंसर जीरो आ रहा है तो x में से उस वैल्यू को माइनस करके जो लीनियर polynomial बनता है वो उस गिवन polynomial का फैक्टर होता है। अब आपने क्या करना है, अब आपने इस polynomial पी एक्स को पकड़ना है और उसमें ये सारी वैल्यूज़ बारी बारी से पुट करनी है। जिस वैल्यू को रखने पर ये जीरो बनेगा वो एक फैक्टर होगा, फिर दूसरी वैल्यू सर्च करनी है जिसको रखने पर ये जीरो होगा वो दूसरा फैक्टर बनेगा। अब मुझे तो आइडिया है इसलिए अभी मैं रब करूंगी यहाँ से, तो इसलिए मैं डायरेक्ट, ओहो वो मैंने रब कर दिया इधर answer two x plus five three x plus one था, याद कर लेना। तो अब मैं ना डायरेक्ट रखूँगी क्योंकि इसमें हमारा बहुत ज़्यादा टाइम ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ये इतना ज़्यादा यूजफुल मेथड है नहीं। तो ये हमारा polynomial है, <coughs> सॉरी, अब मैं इसमें ना वन बाई टू रखती हूँ, वन बाई टू रखूँगी तो पॉजिटिव आएगा, माइनस वन बाई टू रखती हूँ क्योंकि देखो नेगेटिव रखेंगे तभी जीरो बनेगा। तो मैं x के प्लेस पे माइनस वन बाई टू रख देती हूँ, ध्यान से देखना। तो six into minus one by two का square, seventeen into minus one by two plus five, one by two का स्क्वेयर होएगा वन बाई फोर, तो ये बनेगा सिक्स बाई फोर, ये बनेगा माइनस सेवनटीन बाई टू और प्लस फाइव। एलसीएम ले लो, इसका एलसीएम ले लो, एलसीएम आ जाएगा फोर सिक्स टू टू जा फोर, टू सेवन जा थर्टी फोर, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ये जीरो नहीं आ रहा, बीस और छः छब्बीस में से थर्टी फोर माइनस करोगे तो जीरो नहीं आ रहा। अब मैं क्या करूं, अब मैं यहाँ से उठाती हूँ माइनस फाइव बाई टू, ध्यान देना मैं यहीं पे इसको एडिट कर रही हूँ, ये जीरो नहीं आया। मेरी बात फिर समझें कि P में जब मैंने माइनस वन बाई टू रखा तो ये जीरो नहीं आया, तो x plus one by two इसका फैक्टर नहीं है। अब मैं मैं तो उधर से ना आइडिया ले रही हूँ, समझ रहे हो मेरी बात को। अब मैं माइनस वन बाई थ्री रखती हूँ, माइनस वन बाई थ्री रखती हूँ, देखना जरा, यहाँ थ्री रखा, यहाँ थ्री रखा, तो वन बाई थ्री नाइन, तो ये तो सिक्स बाई नाइन आ जाएगा और ये सेवनटीन बाई थ्री हो जाएगा। अब हम एलसीएम ले लेते हैं नाइन, ध्यान देना, सिक्स थ्री थ्री जा नाइन, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और सिक्स फिफ्टी वन, फिफ्टी वन में से फिफ्टी वन माइनस करेंगे, जीरो आ गया। पी को माइनस, यहाँ देखो मेरी बात सुन लो, अब माइनस वन बाय थ्री रखने पर जीरो आ गया, तो x minus minus one by three यानी कि x plus one by three is a factor of P x, यानी इस polynomial का एक फैक्टर मिल गया ढूंढने से, दूसरा ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, उसको हम यहाँ से निकालेंगे। सुन लो मेरी बात, अब मैं ये सारा यहाँ से रब कर रही हूँ। एक फैक्टर अगर मेरा आ गया, अब देखना एक बार, ए और बी की प्रोडक्ट फाइव बाय सिक्स है और एक फैक्टर जो मेरा आ रहा है वो माइनस वन बाय थ्री आ रहा है, ए की वैल्यू आ रही है माइनस वन बाय थ्री, इसमें पुट करो minus one by three into B five by six आ गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो five by six into three by minus one, three two जा सिक्स, माइनस फाइव बाई टू मेरा दूसरा जीरो आ गया, फैक्टर नहीं आया, फैक्टर तो ये है ना x plus one by three. अब फिर सुन लो मेरी बात ध्यान से, इसी को यूज़ करो, पी के अंदर जब हम माइनस फाइव बाई टू रखेंगे तो मेरा जीरो आएगा, तो मेरा फैक्टर हो जाएगा x minus minus five by two यानी कि x plus five by two. तो ये दो मेरे फैक्टर्स आ जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं, देखना जरा ध्यान से, एक आ गया x plus one by three, एक आ गया x plus five by two, note कर लो। तो जब ये जो टर्म है, अब इसको यहाँ यहाँ रख रही हूँ मैं, देखो अब मैं ये सारा साफ कर देती हूँ एक बार इधर से, और आप समझने की कोशिश करें कि ये था x plus a x plus b, तो x प्लस ए तो मेरा आ गया x plus one by three, तो ये हो गया six into x plus one by three और ये आ गया x plus five by two. Fraction ख़त्म कर दो, इसमें ब्रैकेट में थ्री एल सी एम ले लो तो ये बन गया थ्री एक्स प्लस वन, इस ब्रैकेट में टू एल सी एम ले लो तो ये बन गया two x plus five, three two जा सिक्स कैंसिल हो गया, और three x plus one into two x plus five, ये हमारे इस polynomial के दो फैक्टर्स बन गए यूजिंग factortheorem, जो कि बहुत लंबा बहुत बोरिंग काम है और हम इसे अपने न्यूमेरिकल सॉल्व करने में बिल्कुल यूज नहीं करेंगे और क्यूबिक में तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा। तो ये क्योंकि बुक में दे रखा था तो ऐसा ना हो कि कोई स्टूडेंट ये कह दे कि मैम ने बिल्कुल इसको डिस्कस नहीं किया, तो मैंने इसको डिस्कस किया है। कोई डाउट रह जाए तो मुझे बताना, अदरवाइज हम स्प्लिटिंग द मिडल टर्म से ही अपने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।